कुल्दीप को बैजनलाजी का बेटा उसके कद में नहीं रिखा जारा उसे नीचा करेंगे कैसे रहेगा यह दोनों सीट एक तो कलियर है यह हमारी जो बीजेफिक का केंडेट लड़ रहे हैं हारियाना के कैबिनेट मंतरी चौधरी रणजीत सिंग चोटाला ने एक बार फिर से कॉंग्रेस को निशाने पर लिया है रणजीत सिंग चोटाला ने कहा कि कुल्दीप बिश्नोई के कद को देखते हुए कॉंग्रेस में उन्हें पद नहीं दिया जा रहा है तो भही चोटाला ने कहा कि कॉइ कंट्रोल नहीं है और राज्यसबा चुनाओं में हरियाना की दोनों सीटों पर बीजेपी जीत हासिल करेगी कौई जितेंगें दोनों सीट यह से मत नहीं कुल दीप को बयजनला जी का उसके कदमें नहीं रिखा जा रहा हुंसे नीच हा करेंगे कैसे रह 흥 क्या स्थिति क्या लग रही है सर राजस्वा चुनाओं को लेकर देखिए दोनों सीट एक तो कलियर है यह हमारी जो बीजेपी का केंडेट लड़ रहे हैं वो तो क्रिशन पार वो तो जिते जितेंगे दूसरी सीट भी हम अच्छे वोटों से जिते रहे हैं निकाई चुनाओं में जीतेंगे जी हर जिक हमारी मैजोटी आएगी सामने कॉंग्रिस के लड़ने की इमती नहीं है और हर जिक है बीजेपी बहुमत से जीतेगी चैए वो मेर के चुनाओं है चैए मिनिस्टिक है तो चोटाला साहब ने तो बीजेपी उमिद्वार कृष्ण पवार की राज्यसवा चुनाओं में जीत का दावा छोक दिया है इसके साथ ही निकाई चुनाओं में जीत हासल करने की भी बात कही है खैर कौन जीतता है किसके हाथ निराशा आती है या फिर किसे मिलती है खुशी ये तो देखने वाली बात है क्योंकि जीत के दावे तो हर पार्टी ही कर रही है हरियाना तक के लिए एक खबर भेजी है सिरसा से समाद दाता बलजीत सिंग ने जोगरदा की खबरों के लिए बने रही हरियाना तक के साथ हुआ हुआ है